वन्य जीवों की रक्षा करना हम सभी का फर्ज भी है, क्योंकि पारिस्थितिक तंत्र के हिसाब से वन्य जीवों की श्रृंखला का होना भी इंसान के लिए बहुत आवश्यक है। आज विश्व वन्य जीव दिवस के इस अवसर पर पर्यावरण प्रेमी व आरटीआई एक्टिविस्ट हरपाल राणा ने देश की सरकार व आम जनता से विशेष अनुरोध किया है। हरपाल राणा ने बताया कि केंद्र सरकार से उन्होंने पत्राचार कर अनुरोध किया था कि सभी सरकारी कार्यालयों पर पक्षियों के लिए पीने के पानी की व्यवस्था की जाए, क्योंकि कई बार बड़ी संख्या में पक्षियों की मौत का कारण पीने का पानी न मिलने से होता है। इस पत्र के जवाब में केंद्र सरकार ने कहा कि ये कार्य राज्य सरकारों का है। राज्य सरकार से भी हरपाल राणा ने पत्राचार किया तो सभी राज्य सरकारों ने पल्ला झाड़ लिया और दिल्ली सरकार ने उनसे कहा कि वो वन्य जीव अधिनियम 1988 के तहत ही कार्य कर रहे हैं। हरपाल राणा ने कहा कि वन्य जीवों के लिए केंद्र सरकार और राज्यों की सभी सरकारें उदासीन हैं। कोई भी प्रशासन पर्यावरण की तरफ इसे ध्यान नहीं दे रहा है। आम जनता से हरपाल राणा ने अनुरोध किया है कि वन्य जीवों को किसी भी तरह का नुकसान न पहुंचाएं। संभव हो कि पेड़ों की कटाई भी कम से कम करें। हरपाल राणा ने जनता से अनुरोध किया है कि वो अपने घरों की छतों पर जीवों के लिए पानी जरूर रखें और आसपास में यदि जंगल या सुनसान जगह हो तो वहां पर भी दाने व पानी रखने का इंतजाम करें, ताकि वन्य जीवों का जीवन भी सुरक्षित रहे और हमारा पारिस्थितिक तंत्र बचा रहे।
आज विश्व वन्य दिवस है। आज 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 विश्व वन्य जीव दिवस है। इसमें इसको मनाने का उद्देश्य यही है कि जो पशु पक्षियों की प्रजातियाँ कम हो रही हैं, ख़त्म हो रही हैं, इनको कैसे बचाया जा सके, इनको कैसे बढ़ाया जा सके। इसके लिए मैंने दिल्ली सरकार से प्रयास किया कि दिल्ली सरकार क्या क्या दिल्ली में योजनाएँ चला रही है, क्या क्या कार्यक्रम कर रही है। तो दिल्ली सरकार ने सिर्फ एक जानकारी दी, मैंने आठ प्रश्न पूछे थे जिसमें से बताया गया कि ये वन्य जीवन से संबंधित जो अधिनियम है उन्नीस सौ बहत्तर, इसके तहत कार्रवाई करते हैं। बाकी उन्होंने कोई जानकारी नहीं दी कि कितना बजट है, कितने कर्मचारी हैं, क्या कार्रवाई की जाती है। मैंने भारत सरकार से भी ये मांग की थी कि जहाँ पर पानी की अति आवश्यक कमी होती है वहाँ पर सरकारी कार्यालयों के ऊपर दाना पानी रखा जाए तो उससे भी पक्षियों की जान बच सकती है। तो उन्होंने कहा कि ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। राज्य सरकारों ने भी और भारत सरकार ने भी। भारत सरकार ने कहा कि ये राज्य का विषय है और राज्य इस पर जो भी कार्रवाई करते हैं राज्य करेंगे। तो ये दोनों सरकारें जो हैं वो अपनी जिम्मेदारी नहीं निभा रही हैं। लेकिन मैं जनता से ये आह्वान करता हूँ कि गर्मी आ रही है, वे अपनी छतों पर अधिक से अधिक दाना पानी रखें जिससे पशु पक्षी का जीवन बचाया जा सके, क्योंकि पशु पक्षी के जीवन के बगैर इंसान का जीवन संभव नहीं है। ये एक ऐसा चक्र है जिसमें सभी प्रकार के जीव का मौजूद होना आवश्यक है।